यह सोज़़ेंस आज चैप्टर तू आप पढढ़ेंगे इसके पहले इस चैप्टर में आपको पढ़ाएंगे हैं क्यों आगे आपको पढ़ना है कि एकोनॉमिक इंप आफ एकोनॉमिक इंप आफ माइक्रो आरगे निज्म Micro Organism के Economic Importance मतलब इस Micro Organism का आर्थिक महत्तो क्या है इसके बारे मैं आप पढ़ेंगे Micro Organisms are beneficial to us in a number of ways as follows यह जो Micro Organism है यह हमारे लिए अनेकों प्रकार से यह हमारे लिए महत्तोपूर है आज़े देखते हैं In Food Industry Food Industry में इस Micro Organism का क्या महत्तो है इस Food Industry में Roll of Bacteria in Food Industry इस गीवन भी लो कर रहे कि बैक्टेरिया का Food Industry में बहुत ज़्यादा महत्तो है आईए देखते हैं क्या है कर रहे कि मेकिंग कर्ड मेकिंग कर्ड दही बनाने में कर्ड मिंस दही दही बनाने में बैक्टेरिया की यहम जोगदान होता है यह जो लेक्टिक एसिद बैक्टेरियम यह जो बैक्टेरिया है वो प्लूरल है और बैक्टेरियम जो होता है वो सिंगुलर होता है करके Lactic Acid Bacterium Lactobacillus is used to make curd Lactic Acid Bacterium जिसका नाम है Lactobacillus ये दही बनाने में महत्वपूर भूम क्या निभाते हैं ये जो बैक्टेरिया होते हैं ये मिल्क को कर्ड में कनवर्ड कर देते हैं दूद में ये पहुँच करके बार बार Multiply करते हैं अपनी संख्या को बढ़ाते हैं और मिल्क को कर्ड में चेंज कर देते हैं आप दही को देखिए अगर आप को दही को माइक्रो इसकोप से दे दिये जाए कि माइक्रो इसकोप से देख लीजिए अब तब खाईए तो मैं पूरी गारंटी एक साथ कर रहा हूँ कि आप उसको खाने के तो बात छोड़िये न आप छूब नहीं पाएंगे क्योंकि उस दही में बहुत सारे बैक्टेरिया होते हैं लेक्टो बैसिलस लेक्टो बैसिलस बैक्टिरिया जो होते हैं वही दही को बनाते हैं उसमें ऐसे ऐसे जह चलते हुए आपको महसूस होंगे लेकिन उलावधायक होते हैं तो दही को बनाने में lactobacillus नाम्हक्ट पूल भिमिकर निभाता है मतलब एक जो बैक्टियरिया होते हैं वो दही बनाने के काम में आते हैं दूसरा making pickles आचार बनानेagger realize pikles बनाने में भी बैक्टियरिया महत्वपूल जोगदान निभाते हैं flavor आप butter करकि बटर के फ्लेवर को इंक्रीज करने में बटर के फ्लेवर को इंक्रीज करने में यह जो बैक्टिरिया होते हैं वो भूम के अपनी अदा को करते हैं मेकिंग वाइन सराब बनाने में सराब वाइन बनाने में यह जो माइक्रो आर्गनिजम हैं जिसको हम इस्ट कहते हैं एक परकार का फंगस होता है फंजाई प्लूरल फंजाई और सिंगुलर फंगस इस्ट जो होता है एक परकार का फंगस होता है और यह वाइन बनाने में महत सुगर जूस फलों के जूस से जैसे ग्रैप्स के जूस से सुगर के जूस से सुगर केन के जूस से यह वाइन बनाया जाता है यह जो इस्ट होते हैं यह इस फ्रूट्स के जूस को एलकोहाल में कनवर्ट कर देते हैं तो इस तरह से यह जो बैक्टिरिया सॉरी बैक्टिरिया हमारे लिए बहुत ही महत्तोपूर हैं मेकिंग चीज पनीर बनाने में सर्टिन लेक्टिक एक्सिट बैक्टिरिया टर्न दा मिल्क सोर खटे में बदलते आप देखिएगा आपके घरों में जब चीज बनाना होता है तो दूद को जो होता है वो फारा जाता है इसके लिए बहुत सारे तरकीब अपनाए जाते हैं कोई निबू डालता है कोई कोई नमक डालता है और नहीं तो बड़े पैमानों पर यूज किया जाता है वहाँ पहले का जो पनीर का जो पानी होता है चीज का उसको डाला जाता है होता क्या है कि उसमें लेक्टिक जो बैक्टिरिया होता है उसमें बहुँ जादा होते हैं जैसे ही दूद में डालते हैं उस दूद को जो सोर कर देते हैं खट्टा कर देते हैं दूद को फार डालते हैं और पनीर बनाने में महत्वपूर भूमी का निभाते हैं ते जो बैक्टेरिया होते हैं और चीज पनीर बनाने में भूमी का निभाते हैं प्रिपेरेशन आप डो ब्रेड इडली डोसा भटूरा धोकला ये इडली डोसा भटूरा डो जो आपके घर में जो इसको पूआ कहते हैं ब्रेड जिस सब बनाने में ये माइक्रो आर्गनेजर महत्पूर भूम क्या नहीं कहाते हैं चलिए आप तो हो सकता है कि बहुत सारे धोकला भी बनाते हुए देखे होंगे इडली डोसा भी डेखे होंगे लेकिन हमको उमीद है कि सारे लोग नहीं देखे होंगे लेकिन सबके घरों में ये जो डो है जो जिसको आप चुकि हम लोग गाउं से रहने वाले हैं इसलिए आपके गाउं के भासा का नाम बताते है हैं जिसको आप पुवा कहते हैं जो माल पुवा जिसको कहते हैं वो आपके घरों में लगभाग से खरों में बनाया गया होगा है और सब लोग खाये होंगे और हमको लग जगाplays कि आज बताने के बाद बहुत सारी लोगों मुझे पानी भी आ गया होगा और अपने मम्मी दादी से जरूर कहेंगे थोड़ा बना दीजे ना तो भाई बच्छों के लिए बना दीजे क्योंकि इस समय जो रेसीपी जो यूटूब पर जो सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग च देखिए ये जो इस्ट होते हैं जो इस्ट नमक जो फंगस ये इडली डोसा धोकला और डो ये डो बनाने में ये महत्वपूर्ड भूम का निभाते हैं आए देखते क्या हैं अकसद आप लोगों ने देखा होगा कि आपकी जो दादी मम्मी जब उनको डो बनाना है जोड़ देती हैं पहले तो हम लोगों को ने देखा है कि हमारे घोरों में जब हमारी मम्मी बनाये करती थी तो रात के समय ही उसको गूंट करके और उसको ढखक करके रख देती थी हमारी ममी को यह नहीं पता था कि आखिर हमारी मम्मी ऐसे क्यों कर रही है क्यों कि वह पहले के जमाने के लोग इतने टेकनोलोजी पता नहीं थी उन्लोगों को बहुत सारे पता नहीं था लेकिन हम देखते थे चूंकि हम भी जब च stuff ते थे तो हम को भी जहां भी आओ वही process वो अपलाई करती थी हम जब आज पढ़ने गए और पढ़ने के बाद तब हमें पता चला कि क्यों मेरी मा जो है ऐसे करती थी चलिए क्यों ऐसा किया करती थी पढ़ने के बाद जो है ये पता चला कि तो बच्चों आखे बर आती है इस तरह से क्या मा की बात याद आते ही अद्मी रोक नहीं पाता है अपने आपको तो आज पढ़ने के बाद ये पता चला कि क्यों ऐसा करती थी क्योंकि उसको गूंद करके रखने के बाद से क्योंकि माइक्रो आर्गनिजम हवा में भी उपस्तित है इसमें इस्ट जो हवा में भी इस्ट उपस्तित है आज कल तो इस्ट के जो है डब्बे आते हैं कमर्शियल अस्तर पे उसको जो है लिया करके जो बड़े बेक्रीवाले जो होते हैं जो इंड़स्ट्रियल investments के तौरपे जिसको company के तौरपे जो یूज करते ब्रेड धोकला जहां बनाया जाता है बड़े पैमाने पर वहां तो इसट को लिया करकर उसमें डाल देते हैं तो कुछ ही देरों छड में कुछ देर में ही वह तयार हो स्वसन करते थे खाते थे और उस आटे को जो है जो इतना आटा हुआ करता था वो सुबह होते होते इतना हो जाया करता था वो यिश्ट जो है आकर के उसमें फर्मेंटेशन की प्रॉसेस करते थे और वो जो आता होता था इतना कम वो इतना ज़्यादा जो है सुबह में हो जाया करता था इसलिए वो जो पहले के लोग थे वो आते को गूत करके साम को ही रख देते थे लेकिन जिस पर साइंसिफिक र होते हैं उसमें इन एरोबिक रियक्शन करते हैं एन एरोबिक रियक्शन करते हैं मतलब ऐसा रियक्शन जिसमें आउक्सीजन की जरूरत नहीं होती है तो उसमें जब रियक्शन करते हैं तो उसके अंदर कार्बन डायक्साइड जो है भर जाती है और जब उसको तेल में ड हुआ जो भोकला जो इडली जो दोसा होँ फूल जाता है स्वैलिंग हो जाती है तो इस तरह से यह इडली डोसा दो इन सबस्कू बनाने में ये माइक्रो बैक्टिरिया इस माइक्रो आर्गनिजम का यूज किया जाता है अगला है ये तो बैक्टिरिया फंगस की बात अगला है algae as a source of food बहुत सारे algae को भोजन के रूप में प्रियोग किया जाता है करें कि algae are potential source of food for all human beings in China and Japan many sea birds are used as food करें कि China और जापान में बहुत सारे sea birds को भोजन के रूप में भोजन के रूप में लोग गहण करते हैं चाइना की बात आई तो आप तो चाइना को देखी रहे हैं वो क्या खा सकते हैं इसकी कुछ कलपना नहीं की जा सकती को क्या नहीं खा सकते क्या खाते हैं क्या नहीं खाते हैं इनकी संख्या कम है और क्या खा जाते हैं अगर आप गीनना सुरू करिए आप तो आज कल सोसल मीडिया पर देखी रहे हैं कि यहां तक की क्या नाम रखें यहां तक की यजगर एनाकॉंडा छिपकली बिच्छू कोई भी ऐसा जानवर नहीं है जो चाइना वाले ना खाते हूं तो यह तो रही अभी यह तो पौधे हैं सीफूड तो यह एलगी जो है नियूटिसियस फूड जो है परदान करते हैं उसके अधरिक यह जो एलगी होते हैं बहुत से फिस के लिए भोजन का काम करते हैं समुद्रों के अंदर नदियों के अंदर जो एलगी पाया जाते हैं उस एलगी को बहुत सारे फिस अपने भोजन के रूप में उनका यूज करती हैं कैटल फीड कुछ एलगी जो होते हैं कैटल के चारे के रूप में यूज किया जाते हैं और आइस क्रीम बनाने में में एलगी का यूज किया जाता है और हुमन फीड कर रहा कि यह सिंगल सेल एलगा जिसको क्लोरेला के नाम से जाना जाता है यह माना जाता है कि पोट एफिजिंग human population human population को बढ़ाने में जो क्लोरेला होता है और मतपूर भूं का निभाता है कुछ फंजाई जो फंजाई होते हैं वो भोजन का रूप में प्रयोग किया जाते हैं आपने मस्रूम का नाम सुनाई है यह जो मस्रूम एक एडिवल मस्रूम होता है खाया जाने वाल पहंगस होता है जिसको लोग खाते हैं इसके अतरिक मैडिसीनल यूज है बहुत सारे माडिसीन तयार किये जाता है प्रिपिरेसन अपर आंटिबायोटिक्स एंटिबायोटिक्स लाइक स्टिप्टो माईजीन, एरिथ्रो‐ए Ale rappers अरो‐सी dragons, औरो माईजीन, ऑरोमाईजीन यह सब एक परकार के फंजाई और बैक्TRIA से प्राप्ट किया जाते हैं सबसे पहला एंटिबायोटिक एलेकजंडर फ्लेमिंग ने 1728 में तयार किया था वो पैनिसिलियम नोट एटम नामक फंगस से तो सबसे पहला एंटिबायटिक एलेकजंडर फ्लेमिंग ने 1728 में डिसकवर किया था पैनीसिलीन नमक एंτιबाइटिक और उस प्रद्द किया था पैनीसिलियम नोटे एटम तो इस तरह से इसको बनाने में इसके अत्रिक इन से प्रेशन और वैकम्सीन वैक्सीन बनाने में इस mycro organism का बहुत बड़ा जोगदान होता है इस mycro organism से बहुत सारे vaccine बनाए जाते हैं करकी एड़ड जेनर 1796 में सब से पहला vaccine smallpox का smallpox का सब से पहले Edward जेनर 1798 में वो सोरी 1796 में पहला vaccine तयार किया था smallpox का और तब से आज बहुत सारे वैक्सीन त्यार हो चुके हैं आपने देखा है कि अब बच्चा पैसरा नहीं हुआ तब कि उसके पहले ही सारे वैक्सीन लगना सुरू हो जाते हैं पैसरा होते ही अब दो दिन का नहीं है तब गर को करद की BCG और ये लोगों में एक परकार का प्रतिरोधत छमता जो इस शरीर के अंदर उत्पन कर देता है जैसे माली जब BCG जो टूबर कुलोसिस का टीका है वो शरीर में जब इंजेक्ट कर दिया जाता है तो शरीर में BCG जो बैक्टेरिया होता है जो TB को फैलाता है माइक्रो बैक्टेरियम टूबर कुलोसिस उसके अगेंस शरीर में रोगों से लड़ने की च्छमता बढ़ जाती है जब कभी इस माइक्टेरियम टूबर कुलोसिस के जब बैक्टेरिया जब सरीर पार टेक करता है तो जो बी सी का जो वैक्सिन लगा होता है सरीर में ओत्रन पर्भावी हो जाता है और उस टूबर कलोसिस के बैक्टिरिया को मार डालता है तो इस तरह से बहुत सारे हमारे देश में बहुत सारे रोगों के प्रती वैक्सिन जो है बनाय जा चुके हैं पल्स पोलियो कुछ दिन पहले जह हमरे देश में बहुत पहले से बहुत लंबे इस टेप में बहुत कई चरड़ों में जिसका योज किया गया ताकि देश से जह पोलियो का नामों निसान मिटा दिया जाए और आज सफल भी है तिसरा से वैक्सीन को बनाने में वैक्सीन बना होंगे लेकिन अपने बाबा से पूछिए अपने पापा से पूछिए कि पहले के जमाने में हमारे गाओं में जब जूट बोया जाता था जिसको गाओं में लोग पटुगा कहते रहते थे गाव की भासा बता रहे हैं जब उसको बोते थे काट थे काटने ये बाद इसको क्या करता था बंडल बना करके और उसको पानी में जहे दबाया जाता था उसको वो सड़ा देते थे नश्ट कर देते थे और तब हपते दिन के बाद जो वो सड़ जाता था तो उसके बाद हम पानी से निकाल करके उसको साफ करके और उसमें से रे से निकाल लेते थे तो इंड़स्ट्रियर रेटिंग करने के लिए इस μائیکرو बैक्टिरिया का योज़ किया यह बैक्टिरिया जो होते हैं इसका सीवज इस्पोजल में जो सीवज होता है जो झालों के गंदे जल होते हैं جہां सीवज ट्रीट्मेंट प्लांट जहा होता है वहां पे बड़े- elemento में सीवेज का पानी को कठा करके और इसमें कुछ खास पार्टिकूलर बैक्टिरिया को वहां डाला जाता है वह BACTOR जो होते हैं उसके सारे हानकारक चीजों को कर देते हैं लेस हारमलेस में और जो सीवेच के को टीरट करने में प्रूब किये जाते हैं इसके जो the यह माइक्रो ऑर गनीजेम है हमारे को क्लीन करने में महतव फूर निबाते हैं आपने देखा होगा आ था बहुत सारे lina हमारे घरों से जो सब्सक्राइब के छिलके फलों के चिलके जो हमारे जूठ independent अन जो होते हैं ये जो है जब बाहर जब होचता है हम उसको कच्ड़े में डालते है तो वहा कुछ दिनों के बाद सड़ जाता है उस सड़ाने का काम भी है माइक्रो अरगनेजियम ही करते हैं अगर वो नहीं सड़ाते तो आज तक ये दुनिया जो होती है फिर भी हमारे कई फीट का कई किलो मीटर उची जो है भर गई होती है समझिये इसी तरह से हमारे एनवाइरमेंट को भी क्लीन करते हैं आप सोचिए कि अगर कोई जीव मरता है तो मरने के कुछ दिनों के बाद अगर आप दो दिन के बाद जाएं तो आप देखेंगे उसका सरीर जो होता है व और उसके सरीर को डिकमपोज करना सुरू कर देते हैं आप जब चार दिन के बाद जाएंगे तो उसके सरीर से बैर इसमेल आपको दुरगंध आने लगती है उसका सरीर जो होता है वो सड़ने लगता है और सड़ने के बाद कुछ दिन के बाद और आप जाएं तो कियावल ह हड़ी बच जाती है और कुछ दिनों के बाद वह हड़ी भी समाप्त हो जाती है इस तरह से यह जो माइक्रो आर्गनिजम होते हैं वो जीव को डिकम्पूज करने में महत्वपूर भूम का निवाते हैं आप सोचिए कलपना करिए कि अगर यह माइक्रो आर्गनिजम नहीं होते हैं अगर वो जीव सड़ता नहीं मरने के बाद तो क्या होता इतने पेंड़ पौधों के पतियां तहनियां फल फ्रोट्स यह सेड्स इतने जो गिरते हैं मिटी पर मिटी पर गिरने के बादे सब सड़ जाते हैं इस सड़ाने का काम भी माइक्रो अर्गनिजम ही करते हैं तो समझो कि आज तक इस दुनिया में जीतने जीव मरें अगर इनका सरीर डीकंपोज नहीं होता सड़ा नहीं होता तो यह सोच यह अंदाजा लगा लिजे कि अपिर्थ भी कीतने उचाई तक आज तक ढग गई होती है और जीवों का सरीर के जो कांपलक्स मैटेरियल होता है उसको यह सिंपल मैटेरियल मैं कनवर्ड कर देते हैं और मिटी में मिल जाता है पिर वही पोधने इसको योज करना शुरू कर देते हैं इसके अत्रिक यह जो micro-arganeam होते हैं वो soil fertility को बढ़ाते हैं soil fertility को बहुत सारे micro जैसे 78% से ज्यादा nitrogen है लेकिन हमारे जो पौधे हैं इस वाइमंडल के नाइट्रोजन को सीधे अबजार्ब नहीं कर सकते इस जो पौधे होते हैं नाइट्रोजन को नाइट्रोजिनस मतलब नाइट्रोजन के कमपाउंड के रूप में ही अबजार्ब करते हैं से नाइट्रेट के रूप में यह जो साइनोब बैक्टेरियम होता है जो साइन यह यह क्या करता है कि एटमाइस्फियर के जो नाइट्रोजन होता है उसको नाइट्रिर्जяютर perfectly בהोड ने कंपाउंड और कर देता है इसके असरी राइजtar, वम प्लांट्स जो पौधे होते हैं लेगुमिनेसी कूल के जो पौधे होते जैसे दलहनी पी बिन्स ग्राम इसके जो पौधे होते हैं इनके जड़ों में इनके जड़ों में गाठे पाए जाती हैं और उन गाठों में राइजोबियम नामक बैक्टेरिया पाया जाता है वो क्या करता है कि यह nitrogen को nitrate में convert कर देता है और उस nitrate को जो पौधे होते हो यह अब जाब करते हैं ते राइजोबियम और पौधा जो है symbiotec G1 को बैतीत करते हैं आपने देखा होगा कि आपके घरों में जब मुंग का पौधा, मटर का पौधा, चना का पौधा जब वोए जाते हैं तो उसको अक्सर लोग कहते हैं कि उसको पूरे जड़ के साथ मत निकालिए उसको जमीन के उपर से काट लीजिए यह scientific region है, चोंकि जो दलहनी फसले होती है जिक उसको हम लेगो मिनेस्टी के कूल के पौधे कहते हैं जो डाल कूल के जो पौधे होते हैं फैमिली के उनके जड़ों में नोडिल्स पाया जाते हैं और उस नोडिल्स में राइजोबियम नमग बैक्टेरिया पाया जाता है ओगे जब अगले फसल कि जड़े की घाटे होती है जब सड़ेंगी तो सड़ने के बाद मिट्टी में उसकी नाइटोजन की मात्रा जो है बढ़ जाती है और हमें और उन पौधों को नाइटोजन प्रयावत मात्रा में मिलने लगता है चलिए अगले वीडियों फिर आपसे मिलेंगे तब तक लिए बाय बाय जैहिंद जैभार सौस्तरियोर मास्तरिये